के सबते ही , आप थीक होंगी तो अभी मोर्निंग का टाइम है तो गूड मोर्निंग। अब अब मेरा मुझावगेरा मेरा मेरा मुझेक पुजावगेरा सब कुछ कर लिए और थूरा है कपड़े गुशनी तो इसके बाद अब मैं जा रही हूं तो बच्ची वगरा तो इसकोल चले गए हैं और मैं अभी जारा है सेंडविश हैं जलते हैं फिर सेंड्वेश सेखते हैं और इसके बाद खाते हैं तो यहां पर सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूँ कि यह ब्लॉग मैंने अगले वीक में सूट करें थी बट मैं इसको एडिट नहीं कर पाई थी क्योंकि मैं जो पहले अभी इस टाइम पर जो ब्लॉग कृम कर लेते हैं और ब्रेकफस्ट कर लेते हैं मतल बर्ट के नियु सारा मेह काम होता है करने के बाद का यह जो है रूटीन है मैं आप यह पूरा जो हमारा क्लेनिंग के बाद का काम रहता है तो एक या दो घंटे में पूरा इसको अपना काम को खतम कर लेती हूं तो जैसे कि अभी मैं ब्रेकफास्ट वेगरा कर लूंगी और जो भी लॉंच वेगरा का होगा जो भी कीचन क्लेनिंग होगा सब कुछी मेरा यह मैं जो हो जैता हैु फिर इसके बाद में फ्री हो जाती हूं जो मैं थो नगोज चाल जाता है और इसके बाद और भी जो काम होगिरा होते हैं उसको मैं करती हूं और मुझे क्लग मेरा सेंट्वेस बन गया है और मैं खाली हूं और इसके बाद भी में आ गई थी तो इसलिए मैं क्या करती हूं कि दुग नहीं तो यहां पे मैं सबकुस यह जो भी सॉस वगेरा थे और मयोनिज वगेरा थे सबकुस मैं रख दूँगी और जितना सारा जो समाने यहां पे जो अभी यूस का नहीं है तो उसको सबकुस मैं साइड करके और इसके बाद कीचे नहीं पर आप अपना जो हमारा काउंटर टफ है और गैस वेगर और सब कुछ अच्छे से क्लीण कर देती हूं तक कि फिर खाने वेगर बनाने में तरुड़ा सा अच्छा रहता है और कभी कभी क्या होता है कि मैं छोड़ देती हूं तो फिर मतलब वह काम तो मतलब इतने सारे काम बच्छों के लाना, रिड़ी करना अभी कर देने से थोड़ा सा ठीक रहता है और शाम को कर देने से तो चलिए फिर यह सारा हम क्लिणिंग का काम वगरा करते हैं और इसके बाद बनाते हैं लांच तो यहां पे आप दिख सकते हैं अभी मेरा जो गैस वगिरा है वह अच्छे सब कुछ क्लेन कर लेते हैं कि मैं ट्रैफ्रूट और करी थे तो इसके पैकेट बनाया थे एक बदाम मगाई थे और ये एक पाउजू मगाया थे इसको मैंने डबबे में भाड़ दीन हूं और बाकी गिरा गया है तो अभी मैं जो समान मतलिब जैसे खतम होता है विससे मैं डबा में भर के रख देती हूं तो ऑपर अभी किसमिस खतम हो गया है तो उसमें डाल देती हूं और बदाम भी है जैसे के मैं आप लोको बताई और इसके बाद अभी ये सब करने के बाद में मैं सारव बरतन में कि ग cannabis सब contrat तो थोड़ा बहुत इसका पाने निकल गया था को इसको अपने पर अपने छ जगह पर पर करके रक देती। और फिर तुड़ा सा जैसे कि ज्यादा एक बार में नहीं धूलती हूँ तो यहां पर आप देख सकते हैं और धूल गया है और थोड़ा सा बचा हुआ है तो साथ के साथ उसको भी धूल दूंगी और इधर मैं लंच वेगरा भी रेडी करूंगी तो क्योंकि यहां पर थोड एक रूप कर लेते हूं और इसके बाद थूड़ा बहुत है तो उसको साथ के साथ धूल दूंगे तो चलिए फिर सारा क्लेनिंग वेडिशा करने के बाद में मौर्निंग में हमारे रूटिन रहता है जैसे कि बच्छे लोग के जाने के बाद में तो और भी रहता है बट कि मैं तो चलिए फिर किछन को अपने क्लेन कर लेते हैं और अच्छे से शेंट कर लेते हैं और मैं सुचरी तो दोने को भी मैं क्लीन कर लूंगी तो क्लीन करने के बाद मैं फिर आगे मिलती हूं आप लोग से तो चली फिर क्लीन कर लेते हैं तो यहां पर अभी मैं लूंच रेडी करने लगी हूं क्यूंकि हमारा किचन क्लीन हो गया है और इसके बाद अभी किचन वेगरा क्लीन करके और मैं लूंच में लग जाती हूं तो लूंच में मैं सबसे पहले दाल रख देती हूं और इसके बाद चावल भिंगो कर देती हू कि डाल और श्तल lethal रहते हैं कि किस चिजम के सब जाय अगर निए अगर कशना होगा तो यहां को орот देश्तल च्छण में बहुत सोचने के बाद में अभी मेरे को समझ में आया है कि आलू को फ़ेय की सब्सक्राइब है तो चलिए फिर आलू गोवी की सबजी बनाते हैं तो आलू हमारा दाल में बॉइल हो रहा है तब तक सबजी के सारी डेडी कर लेंगे और दाल हो जाएगा तो फिर हम चाओल को रख देंगे मैं गोरी कट रहे हूँ तो हमारा सब्जी काट हो जाएगा तक डाल हो जाएगा फिर मैं खाना रेडायम अग्यूंगी और ज्यादा टानि लगा था तो यहां पर सबकुस में धनिया वगरा प्याज वगरा सबकुस काट करके रखते हुझ तो मुझी क्या रहता है कि बस वन लीफ और दाल हो गया और चावल रख दी और इसब शब्स पक के जाना है फिर इसके बाद मैं फ्री बचाती हुझ फिर खाना वगरा रह चाता है जो क खाना होगा तो इसको कट कर लेंगे तो इहां पर जब तक हमारा खाना वे गरह बनेगा तब में इधर थोड़ा बहुत कम है जो कि मैं इसको कर लूँगी तो यहां पर देख सकते हैं पर उसको सेट करके वहीं पर रख दूंगी तो यहां पर देख सकते हैं मैं कॉल इन से जो भी मारा क्लिन करने वाला है वो शारे समान को मैं क्लिन कर लूँगी और इसके बाद अच्छे सेट कर दूँगी तो चलिए फिर यह काम भी कंप्लेट कर लेते हैं तो मॉर्निंग का सब सारा रहता है तो मैं ऐसे क्या करती हूं कि क्लिनिंग का कुछ काम हो गया कि आज मुझे यह क्लिन करना है तो उसको मैं क्या करती हूं कि हां ठीक है अपने मोर्निंग के सारा काम कर लो और इसके बाद उसको इजली फिर कर लेंगे आराम से ताकि हमारा किचिन का भी काम ह रहेगा फिर बच्चों को भी लाना रहता है तो साथ के साथ और ये भी हो जाता है तो ऐसे करके मैं एक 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 मतलब एक दिन ये सारा काम करना है ऐसे मैं नहीं करती हूं क्योंकि मेरा हो भी नहीं पाता है इतना सारा क्योंकि सब कुछ रहता है तो इसके वो चक्कर में नहीं तो अभी यहां काम वेगरा खतम करने के बाद में जाओंगी बच्चों को लाने के लिए क्योंकि अभी हमारा बच्चों को छुटी होने वाला है तो इसके बाद अभी देख सकते हैं मैं लेकर आ गई हूं और थोड़ा बहुत ही उधरी से मैंने समान वेगरा ले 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 थी दूद वेगरा नहीं था और इसके बाद अभी इबनिंग का टाइम है अल्मुस्ट हमें आप देख रहा होगा नाइट हो गया था ज्यादा नहीं फिर भी 6-7 बच गये थे तो यहां पर मैं बना रही थी चाय और बचों को कट करके दे रही थी मैं फ्रूट तक कि मैं चाय वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक शेर और सॉस्क्राइब जोरू कर देजएगा थेंक यू थेंक्स फर वाचिंग मिलते हैं